नमस्कार मैं आलक सुकला स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्तान परिक्षाप्रस में रेल्वे की तरब से पैरामेडिकल कर्टेग्रीज में बहुत सारी वेकंसी आप सभी के लिए आई हैं और इसमें एक बहुत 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 से लरी है बेसिक बात किया जाए 44,900 45,000 बोली उसके बाद 50% यह और रेल्वे की तरब से इतने सारे अलावेंस तो आपकी सेलरी को लगभग 80,000 लेके जाते हैं यह वाकई में कहीं न कहीं बहुत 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 छे से आठ गंटे की जॉब और इतनी बहुतरीन आपकी रेपोटिशन सायद इससे बहुतरीन जॉब आपके लिए नहीं हो सकती तो आप इस पूरी वीडियो को लश्टक अवश्य देखीगा बहुत सारे बच्चियों का बहुत सारे भाईयों का ये confusion है कि इसमें कौन को नवीदन कर सकता है इसकी age criteria क्या है क्या क्या इसमें मांगता है क्या पढ़ना होगा कहां से तैयारी करना होगा तमाव आपके बहुत सारे doubts होते हैं जो इस वीडियो में आपको clear करने वाला हूँ यदि अब चनल पर नए हो चनल को सब्सक्राइब हो शेक किया है 17 अर्ट से start किया है यानि कि 17 अगस्त से आप इसमें आवीदन कर सकते हो और अंतिम तिथी क्या हो जाएगी 18 सक्टमबर तक इनकी 16 अगर पिशले हम लोग नोटिफिकेशन देखें तो पिछले नोटिफिकेशन में लगबख 16 कैटिगरी की जौब ती इसमें इस बार इनोंने बीस कैटेगरी की जौब दिया है जैसे इस बार इन्होने audiologist, speech therapist का हो गया, clinical psychologist का हो गया, ये सारे क्या हैं, कुछ आपके extra पद आए हैं, है न ये occupational therapist हो गया, ये cath lab वाले हो गये, तो ये कुछ extra पद आए हैं, जिसमें से हम बात कर रहे हैं, nursing superintendent या staff nurse, आप बोलो, level 7 की job होती है, 44,900 basic pay होता है, C1 इसका medical standard होता है, C1 कोई बहुत heavy, बहुत भारी नहीं होता है, classic surgery वाले इसमें कर सकते हैं, उम्रे इसमें 20 से 43 है, 20 से 43, तीन सार relaxation इसमें including है, इस से पहले 20 से 40 वाले, तो 20 से 43 से बहुत बढ़ा ease gap हो जाता है, बहुत सारे वच्चे इसमें सा question आप सभी का रहता है, सबसे बहुत सारे बच्चों के अभी यह नहीं पता है कि कितनी vacancies हैं, तो अभी मैं किवर staff nurse की बात करूंगा 713, वैसे अगर पूरे paramedical categories की बात किया जाए, तो लगबग आपका लगबग 1300, 136 तर या आप इसे 1400 के आसपास इने बोल सकते हो, vacancies आ रही है, जो vacancies की संख्या कम नहीं है, और अगर यहाँ पर बात किया जाए, कुलपत 713, कौन भर सकता है form तो यह पूरी वीड़ा आपकी इसी सम्मनित है, age कब से count होगी, तो age जो इनका count करने का criteria है, एक, एक, दो हजार पचीस है, इस बार इन्होंने बतला है, पिशली बार जुलाई लेते थे, इस बार यह पचीस ले रहे हैं, salary कितनी है, तो salary आप 80,000 के आसपास, क्योंकि 44,900, तो आपका इसके बाद आपका 50% क्या होता है, allowance होता है, तो 50% अगर 45,000 के आसपास आप जोड़ लो, इसमें क्या हो जाएगा, यह आपका DA हो जाएगा, जो आपका इस समें कितना चल ला है, वरतमान में, 50% इसके बाद इन दोनों को जोड़ लोगे, तो यह आपका कितना हो जाएगा 9, 5, 14 हो जाएगा, 4, 2, 6, 7 हो जाएगा, और 4, 2, 6, 6, 64,000 के बेसिक और DA मिला के हो गया, उसके बाद आपका HRA हो गया, TA हो गया, बहुत सारी चीज़ें आपकी इसमें जुड़के आती हैं, है ना बहुत सारे बतार रेलवे की तरब से होते हैं, और यह कुल मिला के आपका यह 75,000 से 80,000 in hand आपका बैठता है, यह initial की salary की मैं बात कर रहा हूँ, initial आपकी 72 की आसपास से start होती है, जो बहुत बहुत बहुतरीन आपके लिए क्या होता है, बहुत बहुत बहुतरीन job opportunity है, तो salary के बारे में बिलकुल इसमें सोचना नहीं है, railway की vacancies, level 7 की job जो कई सारे PCS पोश्ट से ऊपर की job है, अगर state PCS में बात करोगे, तो level 7 कई सारे PCS पोश्ट में भी level 7 की job नहीं होती है, यह बहुत बहुत बहुतरीन job है, इस बात को आप समझेगा, कहा होगी posting, जंदलीन की posting जो होती है, वो railway hospitals में होती है, और syllabus और exam patterns सब कुछ हम लोग इसके बारे में समझेंगे, यह सारी चीज़ें, इक बार हम लोग C1 Medical के बारे में देख लेते हैं, तो C1 Medical में इसमें क्या कहते हैं, कि physically fit in all respect होना चाहिए, स्तात में इनके distance vision 6 बटे बारा, 6 बटे 18 होना चाहिए, near vision 0.6, 0.6 होना चाहिए, with or without glass होना चाहिए, medical के वीडियो मैंने अलग से बनाया है, यह सारी चीज़े क्या होती हैं, इसी वीडियो के description में है, आप उसे detail में देख लीजेगा, बाकि सारी चीज़े मैंने आपको बता दिया है, age relaxation आपका as it is government की criteria पे, एक बार आप देख लीजेगा, OBC का 3 साल, SCST का 5 साल, ex-servicemen का अलग-अलग OBC unreserved criminal, और SCST के लिए अलग-अलग criteria पे होता है, ऐसे PWBD या भी होता है, ऐसे बाकि जो आपके relaxation है, सारे relaxation as per government नौमसी होते हैं, रही बात अगर आपकी बात किया जाए, तो इसमें कौन eligible है, सबसे बड़ी बात, तो सबसे बड़ी बात है कि अगर आप 20 से लेके 43 से age की बीच में हो, मतलब आप 1-1-225 को 20 साल पूरे हो जाओ, और आप 43 साल से जादा न हो, अगर आप इस category में हो, तो आप कर सकते हो, ऐसे ही जो OBC का candidate है वो 46 साल तक, और SCST का जो candidate है वो 48 साल तक, तो मेरे ख्याल से मैं इन जनरल बोल दू कि जितने भी लोग हैं, सब eligible हैं, age criteria कोई matter रखता ही नही क्या मांगा है, इन्होंने GNM मांगा है, क्या 3 साल का course, वो वैसे जो GNM होता है, 3 साल का course होता है, क्योंकि वो 6 महीने का क्या होता है, 6 महीने का आपका, आप सकते हो कि training type में होता है, तो वो 3 साल ही केवल मांगा है, 3 साल का आपका GNM का course होना चाहिए, और other institution ठीक है, या फिर की अपके बहुता है ओकहा बहुता है यह सारे बच्ची नोट की वज़ा से कन्फूज हो रहे हैं कि यहां पे लिखा है कि INC जो है Indian Nursing Council जो है, has also let down certain special concession देता है, किसे concession देता है, A&M ओले लोगों को A&M, auxiliary nurse midwives हो गए, या midwives हो गए या फिर जो grade B kindergarten के nurse होते हैं, इनको concession देता है कि वो अपना जो course है A&M के बाद G&M कम समय में पूरा कलने, जिन्हें बोला जाता है bridge course, तो A&M का वो candidate जिन्होंने bridge course किया हुआ है, ये लगबग एक साल का course होता है, G&M या फिर A&M के बाद G&M या nursing BSC nursing, कई बार क्या होता है G&M को लोग कर लेते, कई लोग BSC nursing कर लेते, तो कोई A&M अगर bridge course किया हुआ है किसका, BSC nursing का या फिर किसका किया हुआ है, G&M का किया हुआ है, तो वो eligible है A&M के साथ, एक साल का extra bridge course आपका certificate book course होना चाहिए तब आप eligible हो, केवल अगर आप A&M हो, तो eligible नहीं हो, इस notes का मतलब ये है, clear, तो आपनो कौन, या तो G&M वाले, BSC nursing वाले या A&M plus bridge course वाले और अगर bridge course कर लिया, तो उसका मतलब या तो BSC nursing या G&M हो ही गया तो ultimately अपका BSC nursing या G&M ही आप इसे बोल सकते हो, कि ये क्या कर सकते हैं इसमें form आवेदन कर सकते हैं तो ये जो सबसे बड़ा doubt था वो मैंने आपका यहां पे clear कर दिया है 713 vacancies आपका staff nurse का है अब रही बात इसकी तैयारी और क्या पूछा जाता है तो आप से 100 number का paper होता है एक ही stage का exam होता है, online paper होगा 90 minute का paper होगा 1 third आपकी negative होगी जिसमें 70 number आपके syllabus से पूछा जाता है और 10 10 10 number आपका general awareness maths or reasoning और science से पूछा जाता है इसमें A&M वाले जो दोस्त हैं हमारे जो बच्चियां हैं वो क्या करते हैं वो दुखी हो गए कि सर मारे हाथ से निकल गया तो आपको परिशान होने की जरूवत नहीं है आपके लिए UPSC की तरफ से A&M की बहुत बेतिन vacancies आ रही है और अगर आप all over India किसी भी state से हो तो general category में UP में आके जॉब कर सकते हैं और UP में हो तो आपको category का भी लाव मिलेगा ये UP SSC की तरफ लबबग बावन सो तिर्पन सो पत्तिक फिल से इससे पहले 9000 पदों पे आया था और तिर्पन सो पतों पे आप सोचो केवल A&M की vacancy overall railway की कुल vacancy जो आपका paramedical category आई है 1400 उसका कम से कम 3 गुना है 4 गुना है इस बात को ध्यान दीजेगा तो ये A&M वाकई में आपके लिए बहुत बेतिन है बाकि जो UP वाले category आई है तो UP वालों के लिए तो बहुत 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 बढ़ी बात है बैच लेना चाहते हो तो बैच अब मात्र एक सुनिय ना बहुत बच्चे बोलें कि सर का स्टाफ नर्स का को साएगा तो इस्टाफ नर्स में अगर आप बैसिक जो चीजे हैं जैसे मैं आपको बता रहा हुता यह 10-10 नमबर आपके कौन से हैं इस वाले पार्ट को आप तयार करना चाहते हो तो आपके लिए यूटूब पे ये तीस नंबर कवर करवाया जा रहा है कहां से आप कवर कर सकते हो आप परिक्षा प्लस इसी यूटूब चैनल पे सामको छे बजे मैं खुद साइंस की क्लास लेके आता हूं उसके बाद आठ साथ बज़े मैस की क्लास लेके आता हूं और आपके साथ बज़े funk vítap मजबूत कर सकते हो जो परिक्षा प्रस यूटूब चैनल पे सामको छे 42 के बीच में कर सकते हो यह ती में आपको पढ़ा हूंगी और को और से जो ना साते हो तो आप इन से जुड़ सकते हो रही बात इनके सिलेबस का तो सिलेबस एक बार मैं आपको बता दू कि आपके सिलेबस में क्या पूछा जाता है स्टाप नर्स में तो इसमें आपका human anatomy पूछा जाएगा anatomy पूछेगा आपका physiology पूछेगा nutrition से पूछेगा biology से पूछेगा नर्सिंग से नर्सिंग फांडेशन psychology से पूछेगा microbiology sociology यहाँ पे आपका pharmacology से पूछेगा pathology से genetics से medical surgical nursing से adult including यहाँ पे community health nursing child health nursing mental health nursing midwifery and obstetical जो nursing होता है nursing research and statistics management of nursing services and education इन सब से आपके question पूछे जाएंगे जो आपके 70 number के question यहाँ से पूछे जाते हैं बाकि general maths हो गया उसमें आपका number system और आपके basic क्या होते हैं basic आपका बोल सकते हो कि arithmetic है साथ में statistics technology railway के सारे का syllabus सेम है ऐसा reasoning का भी सभी का syllabus सेम है reasoning आप देख लिजे जन्रल एवनेस में जन्रली एक current affairs और इस्टेटिक पार्ट पूस्ते हैं तो दस question है दस question में current affairs और इस्टेटिक की पूछेगा बहुत ज़्यदर जन्रल एवनेस के परिसान नहीं होना है और science आपका 10 इस्ट्रेडर तक सीबीस्टी सिलेबस के according पूछता है तो आप अगर 10 तक NCRT पढ़ लेदो तो भी आपका cover कर लोगे तो वहां से आपका cover हो जाएगा वही बात इस पर जैसा भी होगा आपको बहुत जल सूचित करूंगा इस वीडियो में बस इतना ही चैनल पे नए हो सब्सक्राइबर शेकर लीज़ेगा यदि आपके अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते फिर मिलूंगा धन्यवास अभी का आप